तो आज मैं वो बनाऊँगी जो आप सबको बहुत पसंद आने वाला है और बहुत सिंपल सी रेसिपी है। तो फिर देर नहीं करते और इसे बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले रखे हैं अमेरिकन कॉर्न और ये आपको बहुत आसानी से किसी भी दुकान पे मिल सकते हैं, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले हमें मक्के के दाने को उबालना है, उसके लिए मैंने पानी यहाँ पे गर्म करने रख दिया था। तो पानी जब बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा तब आप इसके अंदर डालेंगे मक्के के दाने। तो मैंने यहाँ पे तीन कटोरी मक्के के दाने का इस्तेमाल किया है और जितना आपको बनाना है आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। और अब हमें इसे बहुत अच्छे से उबालना है। तो जब ये उबल जाता है तो ये डबल हो जाता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ पास से कि किस तरह से हो जाता है। तो मक्के के जो दाने हैं वो उबल के तैयार हो चुके हैं और अब हम इसे क्या करेंगे, एक छलनी लेंगे और उसके अंदर हम ये सारे दाने निकाल के बाहर कर लेंगे। मक्के को छलनी में डालेंगे तो एक बर्तन रखेंगे जिससे कि जो पानी है वो उसके अंदर चला जाएगा। और अब जो भी मक्के के दाने हैं उसे हम निकालेंगे एक बाउल में और उसके अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच चावल का आटा और दो चम्मच कॉर्नफ्लावर पाउडर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर पाउडर नहीं है तो फिर आप अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। जब मक्का गर्म होती है उसी वक्त हमें आटा डालना है और तुरंत ही हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, जिससे कि जो आटा है वो अच्छे से एक एक दाने को कवर कर ले। वन फोर टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पे दानों पे बहुत अच्छे से कोटिंग हो चुकी है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं हो पा रही है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं और तेल को चेक करने के लिए एक दाना हम इसमें डाल रहे हैं। तो जब वो नीचे से ऊपर आ जाएगा तो इसका मतलब तेल हमारा तैयार है। तेल का टेम्परेचर मीडियम टू लो रखिएगा, बहुत ज़्यादा हाई मत करिएगा। और धीरे धीरे इसके अंदर हम ये जितने आ सकते हैं एक बार में उतने ही डालेंगे, एक साथ सारे नहीं डालिएगा, नहीं तो आपस में चिपक जाएँगे। और डालने के तुरंत बाद इसे बिल्कुल नहीं पलटना है, जब ये अच्छे से एक तरफ़ से सिक जाएगा उसके बाद ही इसे पलटिएगा, नहीं तो फिर उसके ऊपर जो कोटिंग है वो हट जाएगी। तेल में झाग बनना बंद हो जाता है, इसका मतलब कि ये यहाँ पे फ्राई होने वाले हैं। और उस वक्त क्या होता है कि कुछ दाने जो है वो फूटने लगते हैं, तो आप उसे ढक करके सेफ्टी के साथ फ्राई करिए। तो ये यहाँ पे तैयार हो चुके हैं। अब चलिए इसे हम एक छलनी में बाहर निकाल लेते हैं और बाकी के हमें इसी तरह से सारे फ्राई करके तैयार कर लेने हैं। तो बस अब हमारे यहाँ पर ये सारे फ्राई होकर के तैयार हो चुके हैं। चलिए अब इसके लिए एक तड़का बना लेते हैं। अब एक बर्तन लेंगे, उसके अंदर हम डाल देंगे बटर और उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। और अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल लीजिएगा। बटर के साथ प्याज को बस उतना ही हमें करना है जितना कि उसमें एक क्रंची फ्लेवर बना रहे। और जब ये हो जाएगा तो इसको हम मिक्स कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखा था उसके अंदर। और अब इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसके अंदर जाएगा वन फोर टी स्पून चाट मसाला और उसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्चें। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से चिली फ्लेक्स, अगर आपके पास हैं तो आप डाल लीजिएगा। बाकी इसमें जाएगा नींबू का रस और उसके बाद इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा काला नमक, उससे टेस्ट और अच्छा हो जाता है।
और इसके अंदर मैंने डाली है थोड़ी सी काली मिर्च और आप अपने स्वाद के हिसाब से इसे बना लीजिएगा। जो आपको पसंद है वो आप इसमें डालिए और जो आपको ना पसंद हो, जैसे अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप मत डालिएगा, बिना प्याज के भी बना सकते हैं। प्याज हटाइए और उसके बिना भी आप बना लीजिए और अगर आप प्याज पसंद करते हैं तो ऊपर से ऐड करिए। तो आप अपने स्वाद के हिसाब से इसे बना लीजिएगा। बस एक ही चीज़ का ध्यान रखिए कि जब मक्का गर्म है तभी आपको इसमें आटा डालना है और उसे अच्छे से मिक्स करना है, उतना ही ध्यान रखना है। बाकी जब आपका मन करे तब आप ये बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। तो फिर रेसिपी मेरी, स्वाद आपका अपना, बने रहे चैनल के साथ। आपका मेरा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।